हेलो एवरीवन, सीएसटी पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम करने जा रहे हैं HCF LCM part 4, जिसमें हम डिस्कस करेंगे APPLICATION of HCF and LCM। Last class में भी हमने APPLICATION of HCF and LCM discuss किया था। इस क्लास में हम कुछ डिफरेंट सिचुएशंस डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का session. Question number 1, the largest number which divides 77, 147 and 252 to leave the same remainder in each case. आपको कह रहा है वो लार्जेस्ट नंबर निकालिए, बड़े से बड़ा नंबर निकालिए जो 77, 147 और 252 को डिवाइड करने के बाद, मतलब किसी नंबर से अगर इन तीनों को डिवाइड करते हैं तो जो रिमाइंडर है, जो शेषफल है, वो क्या रहता है, सेम रहता है। यानी कि इन नंबरों को किसी नंबर से डिवाइड करना है और उस नंबर से डिवाइड करने के बाद जो शेषफल है, जो रिमाइंडर है, हर सिचुएशन में, यानी कि तीनों के डिवीज़न के बाद सेम रहना चाहिए। <coughs> आपको ये पता है कि सेम रिमाइंडर है, लेकिन रिमाइंडर क्या है ये नहीं पता होता, तो उसके लिए क्या फंडा होता है, सबसे पहले तो आप वो जानोगे। दूसरा, ये जो वर्ड लिखा होता है लार्जेस्ट, ग्रेटेस्ट, इसका फंडा जानोगे। अगर आपको गिवन है वर्ड लार्जेस्ट, ग्रेटेस्ट, तो it means हमें उस सिचुएशन में क्या यूज़ करना चाहिए, HCF। अगर वर्ड लिखा है लीस्ट, स्मॉलेस्ट, अगर आपको समझ भी ना आए तो ये वर्ड ध्यान रख लीजिए, इस सिचुएशन में कौन सा फंडा यूज़ होगा, LCM का। एज पर सिचुएशन थोड़ा सा कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा उसमें वर्क किया जाएगा, बट कंसेप्ट किसका यूज़ होगा, लार्जेस्ट और ग्रेटेस्ट में HCF और लीस्ट और स्मॉलेस्ट में LCM। क्लियर है ये बात? अपने क्वेश्चन पे वापस आते हैं कि आपको नंबर निकालना है लार्जेस्ट, यानी कि क्या निकालना है इसमें, HCF। ठीक है। अब ऐसी सिचुएशन जिसमें नंबर गिवन है और रिमाइंडर नहीं पता, उस सिचुएशन में नंबर्स के आपस में डिफरेंस निकाल के उसका HCF निकाल देते हैं। ये सपोज आपके पास तीन नंबर हैं, तो पहला डिफरेंस क्या होगा, second minus first, 147 minus 77, क्या आ जाएगा डिफरेंस, 70। Then 252 minus 147, तो क्या आ जाएगा, 105।
Two fifty two minus seventy seven तो क्या आ जाएगा, वन सेवेंटी फाइव। एक्चुअल में होता क्या है, second minus first, third minus second, first minus third. लेकिन फर्स्ट छोटा नंबर है और थर्ड बड़ा है, आंसर हमें पॉजिटिव चाहिए तो हम फर्स्ट माइनस थर्ड ना लिख के क्या लिखेंगे, थर्ड माइनस फर्स्ट, यानी कि आपस में नंबरों का क्या निकाल दिया, डिफरेंस। डिफरेंस निकालने के बाद जो नंबर बचते हैं उनका क्या निकाल देते हैं हम, HCF। आप चाहो तो HCF के फंडे से इसको HCF निकाल दो, लेकिन कुछ सिचुएशंस हमारे पास ऐसी होती हैं जिनमें हम जो हमारे पास ऑप्शन अवेलेबल है उन्हीं के बेस पे आंसर निकाल देते हैं। मैंने देखिए जब लेक्चर अपलोड करने शुरू किए मैथ्स के, तो सबसे पहले मैंने डिविजिबिलिटी के रूल्स की बात की है, यानी कि दो लेक्चर डिविजिबिलिटी के रूल के ऊपर अपलोड किए हैं, क्योंकि वो लेक्चर हर जगह आपके यूज़ होंगे। सी देखिए कैसे, पहला ऑप्शन है नाइन। नाइन के लिए डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है, नंबर की डिजिट का सम नाइन से डिवाइड होना चाहिए। पहला ही ऑप्शन देखिए सेवन प्लस जीरो सेवन, यानी नाइन से नहीं हो रहा। HCF की कंडीशन है सबसे होना चाहिए, जब पहला ही नंबर नहीं हो रहा आगे चेक ही नहीं करेंगे। फिफ्टीन क्या होता है, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। थ्री का रूल क्या होता है, डिजिट्स का सम थ्री से डिवाइड होना चाहिए। अगेन सेवन प्लस जीरो सेवन है, सेवन थ्री से नहीं होता, तो ये भी ऑप्शन कट हो गया। ट्वेंटी फाइव से आप ओरली आपको दिख रहा है सेवेंटी ट्वेंटी फाइव से नहीं होता, कैंसिल। आंसर क्या आ गया, ऑप्शन नंबर डी। बिना HCF निकाले भी आप हिट एंड ट्राई से, यानी कि ऐसा देख के कि कौन सा ऐसा नंबर है जो सबको डिवाइड कर देगा और उसमें भी बिना डिवाइड किए, यानी कि डिविजिबिलिटी रूल के बेस पे आप चेक कर सकते हैं। तो ये तो हो गया हिट एंड ट्राई से ऑप्शन नंबर डी। सपोज आप कैलकुलेशन करना चाहते हो, देखिए ऑप्शन हमने निकाल दिया है, अब मैं दूसरा तरीका आपको बताने जा रही हूँ। सपोज हम क्या चाहते हैं, इसका HCF निकाल के सोल्यूशन करना चाह रहे हैं हम, क्योंकि डिपेंड करता है अभी किसकी स्पीड एग्जाम में किस बेस पे बनती है। बट मैं तो आपको हमेशा सजेस्ट करती हूँ जिन क्वेश्चंस में हिट एंड ट्राई ईजी रहता है, यानी कि लेस टाइम कंज्यूमिंग होता है और अप्लाई हो सकता है, वहाँ पे हिट एंड ट्राई पे जाओ, उसमें आपको कोई मेथड लगाने की ज़रूरत नहीं होती, थोड़ी सी बेसिक इन्फॉर्मेशन के साथ आप आंसर फाइंड आउट कर पाते हो। आप यहाँ पे देख रहे हो सब में क्या कॉमन आ रहा है, हमें ये देखना है कि कौन सा ऐसा नंबर है जो सबसे है। तो आपको देख रहा है कि यहाँ पे कॉमन क्या आ रहा है, फाइव, क्योंकि फाइव का डिविजिबिलिटी रूल होता है कि अगर वंस डिजिट ज़ीरो या फाइव है तो पूरा नंबर फाइव से डिवाइड हो जाएगा। तीनों नंबर फाइव से डिवाइड हो रहे हैं, तो HCF का पहला नंबर क्या आ गया, फाइव। काट दीजिए इसको, फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव टू जा टेन, फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। देन इसमें क्या नंबर कॉमन आ रहा है, अब आप देख रहे हो फोर्टीन, ट्वेंटी वन और थर्टी फाइव किस नंबर में आता है, सेवन में।
सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, टू थ्री फाइव कुछ भी कॉमन नहीं है। फाइव इंटू सेवन क्या हो जाएगा, thirty five. Five into seven is equal to thirty five, यानी आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी थर्टी फाइव। आप चाहे हिट एंड ट्राई से कर दीजिए, चाहे आप ऐसे ट्राई कर लीजिए। ये आपको प्रैक्टिस से देखना है कि किस तरीके से आप जल्दी कर पाते हैं। आई होप क्लियर है ये। सिचुएशंस अपने माइंड में सेट करते चाहिए कि किस नंबर से डिवाइड करें कि रिमाइंडर सेम आए और रिमाइंडर की वैल्यू नहीं है, तो ये तरीका अपनाई करना है, डिफरेंस निकालना है और उसका HCF फाइंड आउट करना है। चलिए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। Question number two, the greatest number which can divide thirteen hundred fifty four, eighteen hundred sixty six, twenty seven hundred sixty two, leaving the same remainder ten in each case. फिर ग्रेटेस्ट की बात आ गई, यानी कि सॉल्यूशन किसकी हेल्प से निकलेगा, HCF की हेल्प से। अब आपको नंबर दे रखे हैं और हर सिचुएशन में रिमाइंडर दे रखा है। वहाँ पे कहा गया था पहले क्वेश्चन में हर सिचुएशन में रिमाइंडर सेम है, रिमाइंडर की वैल्यू गिवन नहीं थी। यहाँ पे आपको रिमाइंडर गिवन है, हर सिचुएशन में रिमाइंडर कितना है, टेन। तो जो रिमाइंडर है उसको माइनस कर देंगे तो बचा हुआ नंबर पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। Thirteen hundred fifty four minus ten, thirteen hundred forty four. Eighteen sixty six minus ten, eighteen fifty six. Twenty seven sixty two minus seven, twenty seven fifty two. Remainder minus करने के बाद क्या निकाल देना है इनका HCF। HCF <coughs> निकालने का तरीका क्या है कि इनमें से कॉमन नंबर हमें फाइंड आउट करना है। देखिए इसमें हिट एंड ट्राई अप्लाई करोगे तो नंबर बड़े बड़े हैं, छोटे नंबर ऐसे नहीं हैं। अगर हम सिक्सटी फोर की बात करें, फोर फोर के पेयर भी बन सकते हैं, एट के भी बन सकते हैं, तो बहुत सारे हमारे सिक्सटीन इंटू फोर भी हो सकता है। तो हिट एंड ट्राई इसमें टाइम कंज्यूमिंग रहेगा, इसमें कौन सा तरीका डायरेक्ट मेथड सही रहेगा। अब आप देख रहे हो आपको लार्जेस्ट नंबर चूज़ करना है तो आपके पास दो ऑप्शन हो सकते हैं। देखिए अगर आप एट से चेक कर सकते हैं तो एट का डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है, टू से हो ही रहा है सारा, देन फोर से देखा लास्ट टू डिजिट होता है रूल के अकॉर्डिंग, थ्री के अकॉर्डिंग लास्ट थ्री डिजिट होता है। तो आपने देखना आपको कैसे कंफर्टेबल लगता है। चाहे तो इसे बड़े से बड़े नंबर से कर दो, यानी कि एट से कर सकते हो क्योंकि टेन तक टेबल तो सबको टिप्स पे होते ही हैं। एट से कर दो या फोर से कर दो, एज you wish. Eight से करोगे तो दो बारी में कट हो जाएगा, फोर से करोगे तो थ्री टाइम्स। नंबर आप देख रहे हो, सी फोर से सपोज मैं करती हूँ, फोर थ्री जा ट्वेल्व, वन बचा फोर्टीन हो गया, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर।
Then four four जा सिक्सटीन, दो बचा, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन। Then four six जा ट्वेंटी फोर, फोर एट जा थर्टी टू, फोर एट जा थर्टी टू। लास्ट टू डिजिट देखोगे फिर फोर से जा रहा है। ऐसा चीज़ लेनी चाहिए जिससे आप आसानी से फटाफट ओरली डिवाइड कर पाओ। Then four eight जा थर्टी टू, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर वन जा फोर, फोर वन जा फोर, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, फोर वन जा फोर, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, फोर टू जा एट। Then फिर फोर से जा रहा है, फोर टू जा एट, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर थ्री जा ट्वेल्व, बचा फोर्टी थ्री, ट्वेंटी नाइन और ट्वेंटी वन जो कि सेम टेबल में नहीं आते हैं, यानी एच सी एफ आ गया four into four into four. और अगर आप डिविजिबिलिटी रूल लगा के ओरली एट से कर पाएँ तो एट से डिवाइड कर दीजिए, दो बारी में ख़त्म हो जाएगा। एक बार एट से जाएगा then दूसरी बार फिर एट से, क्योंकि सिक्सटी फोर से करेंगे तो इट टेक्स टाइम, तो बेटर है कि या तो फोर फोर से करो या एट एट से करो। और ये देखने के लिए मैंने क्या यूज़ लगाया है, <coughs> क्या यूज़ किया है, डिविजिबिलिटी रूल का फॉर्मूला। फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, आंसर क्या आ गया, ऑप्शन नंबर ए। सबसे पहले ग्रेटेस्ट और लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट इसके हिसाब से डिसाइड करो क्या यूज़ होना है, ठीक है। इसमें रिमाइंडर दिया था, माइनस कर दिया और डायरेक्टली क्या निकाल दिया, H C F. I hope आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ करते हैं, चलते हैं। Question number three, the greatest number of five digit which is divisible by fifteen, thirty six and twenty one is. पाँच पाँच डिजिट का वो ग्रेटेस्ट नंबर निकालना है जो फिफ्टीन, थर्टी सिक्स, ट्वेंटी वन से पूरा पूरा डिवाइड हो जाए। आपके पास ऑप्शन है, देखिए फिफ्टीन क्या होता है, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थर्टी सिक्स क्या होता है, नाइन फोर जा thirty six, twenty seven three seven जा ट्वेंटी वन। यानी जो भी नंबर होगा वो सबसे डिवाइड होगा, यानी थ्री से भी डिवाइड होना चाहिए, फाइव से भी, नाइन से भी और सेवन से भी और फोर से भी, सबसे डिवाइड होगा तभी वो इन सबसे डिवाइड हो पाएगा। देखिए इसका तरीका तो होता है LCM निकाल के फिर चेक करो, बट बिना LCM के आप ऐसे ही हिट एंड ट्राई से कर सकते हैं, सॉरी HCF से आप चेक करो, लेकिन आप क्या करेंगे, आप ऐसे ही ओरली इसको चेक कर सकते हो बिना HCF लगाए।
कैसे करना है वो HCF लगाए बिना, इनकी डिविजिबिलिटी चेक करके, ठीक है। डिविजिबिलिटी का रूल लगाएंगे, उसके अकॉर्डिंग निकाल देंगे। सबसे पहले मैंने सबसे इजी उठाया फाइव। फाइव का रूल क्या होता है, वंस डिजिट जीरो या फाइव होनी चाहिए। सी वंस डिजिट जीरो या फाइव होनी चाहिए, नहीं हो रहा, ये भी नहीं होगा फाइव से, ये भी नहीं होगा, यहाँ तो एक ही से बात बन गई, आंसर क्या आ गया, ऑप्शन नंबर बी। अगर आपका, ध्यान दीजिएगा, अगर आपका एक से नहीं आता तो फिर दूसरे से चेक करते, यानी कि फाइव से नहीं आता तो बेस्ट अप्रोच होती नाइन से चेक करना, क्योंकि जो नंबर नाइन से जा रहा है ऑब्वियसली थ्री से तो जाएगा ही जाएगा, ठीक है। नाइन के बाद फिर भी कुछ कंफ्यूजन रहती तो देन फोर चेक करना और लास्ट में सेवन चेक करना। बट एग्ज़ाम में एक या दो से ही आ जाता है अगर आप सही अप्रोच अप्लाई करते हो तो। मैंने फाइव मुझे इजी लग रहा था इसलिए अप्लाई किया, अदरवाइज मैं पहले अप्लाई करती नाइन। नाइन का रूल क्या होता है, सम ऑफ डिजिट वाला, तो वो भी इजी होता है, ठीक है। तो इस तरह से बिना मैंने HCF निकाले आंसर निकाल दिया, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number four, which greatest number will divide this this leaving remainder eleven and thirteen. ये भी रिमाइंडर क्वेश्चन है। अभी हमने एक वैरायटी की जिसमें रिमाइंडर अननोन था और ये पता था कि सेम है। दूसरे में हर सिचुएशन में रिमाइंडर सेम था, टेन था, फिर फाइव डिजिट वाला कोई अलग वैरायटी थी। अब जो रिमाइंडर है दोनों के अलग अलग हैं। ग्रेटेस्ट निकालना है, किससे निकलेगा, HCF से। सेम रिमाइंडर था तो सेम नंबर सबसे माइनस हुआ था, और अगर डिफरेंट रिमाइंडर है तो उनको माइनस करेंगे और बचे हुए नंबर का क्या निकालेंगे, HCF। सेम फंडा है, बस मैंने आपको वैरायटी दिखाने के लिए एक कंसीडर कर दिया है question. Three three thousand twenty six minus eleven क्या बन जाएगा, three zero one five. Then five thousand fifty three minus thirteen ये बन जाएगा five zero four zero, five thousand forty. देखिए इसका HCFLCM निकालने बैठेंगे तो बहुत टाइम कंज्यूम होगा, तो बेस्ट वे है ऑप्शन हिट एंड ट्राई। जो भी ऑप्शन होगा, सपोज मैं बात करती हूँ फिफ्टीन की, तो वो किससे डिवाइड होना चाहिए, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। मैं फोर्टी फाइव की बात करती हूँ तो क्या होगा, इससे होगा फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव।
देखिए थर्टी और सिक्सटी तो हो ही नहीं सकता। वाई? अगर इन दोनों में थर्टी या सिक्सटी कॉमन आता तो दोनों की वंस डिजिट क्या होनी चाहिए थी? जीरो, क्योंकि थर्टी का टेबल काउंट करो, thirty ninety, thirty sixty ninety one twenty and so on, sixty one twenty and so on, सब में वंस डिजिट क्या आ रहा है? जीरो। और इसका वंस डिजिट क्या है? फाइव। इसका तो जीरो है लेकिन इसका फाइव है, तो ये देखते ही हम क्या कर देंगे, इन दोनों ऑप्शन को रिजेक्ट। अब आपके पास नंबर है फिफ्टीन और फोर्टी फाइव। इसमें सबसे अच्छा तरीका है फाइव से तो आप देख रहे हो ये फाइव है ये जीरो है, यानी दोनों नंबर हो रहे हैं, तो हमें किससे चेक कर लेना चाहिए? नाइन से, क्योंकि नाइन से नहीं हुआ अगर नंबर तो ऑब्वियसली थ्री से होगा। तो नाइन से चेक करते हैं, क्योंकि जो नाइन से हो रहा है वो थ्री से तो होगा ही होगा। फाइव वन सिक्स और थ्री नाइन, फाइव फोर नाइन जा रहा है। सम ऑफ डिजिट नाइन से डिवाइड हो रहा है, इसका मतलब पूरा नंबर नाइन से डिवाइड हो जाएगा। ये नंबर फाइव से भी डिवाइड हो रहा है, नाइन से भी डिवाइड हो रहा है, और नाइन से हो रहा है तो ऑब्वियसली थ्री से तो हो गई। यानी कि गिवन दोनों नंबरों में अगर कॉमन की बात करें तो फिफ्टीन भी कॉमन आ सकता है और फोर्टी फाइव भी कॉमन आ सकता है, लेकिन हमें क्या लेना है? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो फिफ्टीन और फोर्टी फाइव में हाईएस्ट कौन है? Forty five. आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। देखिए बिना कुछ लिखे ऐसे ही हमने क्या निकाल दिया आंसर। अपना आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर सी, यानी कि फोर्टी फाइव। ये सारी चीज़ें हम प्रैक्टिस से सीखते हैं। अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं तो विद इन अ सेकेंड आप हर क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हो। क्लियर है क्वेश्चन? बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number five, what is the least number which when divided by twelve leaves a remainder seven, when divided by fifteen leaves a remainder ten, when divided by sixteen leaves a remainder eleven. एक नंबर को तीन अलग अलग नंबर से डिवाइड किया गया। अगर ट्वेल्व से डिवाइड किया तो सेवन रिमाइंडर आया, फिफ्टीन से डिवाइड किया तो टेन रिमाइंडर आया, सिक्सटीन से डिवाइड किया तो इलेवन रिमाइंडर आया। इस तरीके में सबसे पहली बात तो लीस्ट आया है, यानी क्या निकालना है? LCM। LCM वाला फंडा यूज़ होगा। लीस्ट की सिचुएशन में हम क्या लगाते हैं? LCM। देखिए अगर इस तरह की आपको सिचुएशन है और जिन नंबरों से आप डिवाइड कर रहे हो और जो रिमाइंडर आ रहा है उनके बीच का डिफरेंस क्या है? सेम है। जिस नंबर से आप डिवाइड कर रहे हो और रिमाइंडर का डिफरेंस अगर सेम आता है तो एक स्ट्रेट फॉरवर्ड फॉर्मूला हम लगा सकते हैं। Twelve minus seven five, fifteen minus ten five, sixteen minus eleven five, सेम आ रहा है, इसका मतलब नंबर क्या होगा, नंबर इज इक्वल टू, इस सिचुएशन में हमारा नंबर हो जाएगा number is equal to LCM minus five, यानी कि जो नंबर थे उनका LCM निकाल देंगे और जो कॉमन नंबर हमने माइनस करके लाए हैं उसे क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट। सी स्ट्रेट फॉरवर्ड फॉर्मूला है इस सिचुएशन में। तो अपने माइंड में सेट करते चलना है किस सिचुएशन में क्या फॉर्मूला लगेगा। हर फॉर्मूला डिस्क्रिप्शन से आता है, आपको किसी भी क्वेश्चन की डिस्क्रिप्शन पे जाने की ज़रूरत नहीं है, आप शॉर्टकट से करिए। अगर आप शॉर्टकट से करते हो तो इसमें वो भी ज़रूरत नहीं है कि भाई मेरा मैथ्स अच्छा है और बेकार है, आप आसानी से शॉर्ट ट्रिक आपके माइंड में है, आंसर निकाल सकते हो। अब क्वेश्चन अराइज हुआ कि भाई क्या निकालना है, ट्वेल्व, फिफ्टीन और सिक्सटीन का LCM कैसे निकलेगा, इनमें से सोल्यूशन करके। कोई ऐसा नंबर है जो इन तीनों को काटता हो? नहीं है, तो दो को चेक करिए, दो को थ्री से काट रहे हैं, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। LCM क्या आ गया, एक तो आ गया अभी थ्री से काटा है, फोर और सिक्सटीन का LCM क्या आ जाएगा, सिक्सटीन, क्योंकि फाइव तो इनमें किसी से कटेगा नहीं। जब एक नंबर बड़ा होता है और एक छोटा होता है और बड़ा नंबर छोटे नंबर से पूरा पूरा डिवाइड हो जाता है तो बड़ा नंबर ही क्या होता है, LCM। देन रिमेनिंग क्या आ गया, सिक्सटीन फाइव जा एट्टी, एट्टी थ्री जा टू फोर्टी, एट्टी थ्री जा two forty minus five, two forty में से फाइव लेस किया टू थर्टी फाइव। जितना फास्ट आप कैलकुलेशन कर सकते हो उतना फास्ट करिए। कुछ में हम डायरेक्टली आंसर निकाल पाते हैं और कुछ में LCM HCF निकालने में क्या लगता है, टाइम लगता है। कई बार ऐसे नंबर होते हैं जो आसानी से हो जाते हैं, ट्रिक से हो जाते हैं, पर कुछ नंबर ऐसे होते हैं कि अपना ट्रेडिशनल तरीका ही लगाना पड़ता है। लेकिन ट्रेडिशनल तरीके को कैसे लगाना है, हाईएस्ट से काटने की कोशिश करो जिससे नंबर, गिवन नंबर कट हो जाए। आंसर क्या आ गया, option number B two thirty five. I hope question clear हो गया होगा आपको। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number six, what is the least number which when divided by twenty, twenty five, thirty five, forty leaves respectively fourteen, nineteen, twenty nine and thirty four as remainder. Same type का है, थोड़ा सा आपके माइंड में कंसेप्ट क्लियर हो जाए इसलिए इस टाइप के मैंने दो क्वेश्चन ले लिए। सबसे पहले आपको मैंने बताया इस तरह की सिचुएशन है तो नंबर क्या होगा, least number LCM minus common. Common क्या है इनमें देख लीजिए, twenty minus fourteen six, twenty five minus nineteen six, thirty five minus twenty nine six, forty minus thirty four six.
कॉमन आएगा तभी ये फॉर्मूला लग पाएगा, कॉमन ही आ रहा है तो नंबर क्या हो गया, LCM माइनस सिक्स। LCM किसका निकालते हैं, जिन नंबर को हमें डिवाइड करना है, तो किससे डिवाइड करें, divided by twenty, twenty five, thirty five, forty. क्या कोई ऐसा नंबर है जो इन सबको डिवाइड कर रहा हो? यस, कौन है हाईएस्ट नंबर जो सबको डिवाइड कर रहा है? फाइव। फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव एट जा फोर्टी। क्या आ गया? फाइव। देन सेम नंबर से सारे नहीं जाएंगे, जितने जाएंगे उतनी कोशिश करिए। तीन भी नहीं जा रहे हैं, कोई तीन ऐसे नंबर जो सेम नंबर से जा रहे हो नहीं है, दो को चेक करेंगे। फोर और एट, एक नंबर बड़ा है एक छोटा है, अगर छोटे नंबर से बड़ा नंबर पूरा पूरा चला जाता है तो बड़ा नंबर ही उसका LCM हो जाता है, यानी फोर और एट का LCM क्या हो गया, फोर। ये हम इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि फोर और एट दोनों में से कोई भी फाइव और सेवन से नहीं जाएगा। देन फाइव और सेवन किसी टेबल से नहीं लाएंगे, as it is. Five into eight into five into seven multiply करोगे ये आ जाएगा आपका फोर्टीन हंड्रेड। नंबर क्या है, LCM माइनस सिक्स, क्या आ गया, फोर्टीन हंड्रेड माइनस सिक्स यानी कि thirteen hundred ninety four. Thirteen hundred ninety four means option number A. अपना आंसर आ गया ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है क्वेश्चन अच्छे से? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन, ये भी सेम ही है, बस थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज हो गया है। What is the least number which when increase by seven is divisible by each one of these. अगर किसी नंबर को सेवन से बढ़ा दें या सेवन उसमें जोड़ दें तो वो क्या है, twenty four, thirty two and thirty six और फिफ्टी फोर से पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। किसी नंबर में सात जोड़ दें, ये मैंने सात हिंदी इंग्लिश दोनों में लिख दिया है, सात बढ़ाने पर सबसे कम संख्या ज्ञात कीजिए। लीस्ट नंबर है, LCM का फंडा निकालेंगे। अगर बढ़ाने की भी बात है, रिमाइंडर की बात हो या बढ़ाने की बात हो, सेम फंडा होगा। Number is equal to LCM minus जितने से बढ़ाया है, लेकिन बढ़ाया भी क्या होना चाहिए इस फॉर्मूले को लगाने के लिए, कॉमन। तो सारे नंबरों को किससे, जो गिवन नंबर है उसे किससे बढ़ाया है, सेवन से, तब सारे नंबर से वो डिवाइड हुआ है। तो आंसर क्या हो जाएगा, LCM माइनस सेवन, यानी कि जो इनसे नंबर डिवाइड हो रहा होगा पूरा पूरा उसमें से सेवन माइनस करना है, क्योंकि क्वेश्चन में क्या कह रहा है, नंबर को सेवन से बढ़ाने पर इनसे डिवाइड होगा। ठीक है, क्वेश्चन की लैंग्वेज क्लियर है। और किसका LCM निकालते हैं, जिनसे डिवाइड करते हैं, twenty four, thirty two, thirty six and fifty four. कोई बड़ा नंबर जो सबको डिवाइड कर रहा हो, नहीं दिख रहा मुझे टू के अलावा ऐसा कोई नंबर जो सबको डिवाइड कर रहा हो। सबको सिर्फ टू ही कर रहा है। टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन, टू टू जा फोर, टू सेवन जा ट्वेंटी, टू सेवन जा फोर्टीन। इसके बाद सारे तो नहीं जा रहे किसी और नंबर से, तो तीन चेक करेंगे, कोई तीन नंबर जो एक टेबल से जा रहे हैं। ये तीनों टू से जा रहे हैं, ये तीनों थ्री से जा रहे हैं, तो थ्री से कर देती हूँ पहले मैं। थ्री फोर जा twelve, sixteen as it is, three nine जा एटीन, थ्री सॉरी थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री सिक्स जा एटीन, ये सिक्स है, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन। Then फोर है, सिक्सटीन है, सिक्स है। देखो फोर और सिक्सटीन को नहीं देख सकते क्योंकि सिक्स भी जाएगा टू से, इनमें कॉमन आ रहा है, तो इन तीनों में कॉमन ले लेते हैं, अगेन टू। अब इसके देखिए शॉर्टकट नहीं है, इसके लिए पूरा लॉन्ग जाना पड़ रहा है हमें। टू टू जा फोर, टू एट जा सिक्सटीन, टू थ्री जा सिक्स और ये नाइन एज इट इज़. ठीक है, टू आ गया। अब देखिए टू और एट में इनसे थ्री और नाइन से कोई रिलेशन नहीं है, एक नंबर छोटा है और एक बड़ा है। छोटे नंबर से अगर बड़ा नंबर पूरा पूरा जा रहा है तो उसका LCM क्या हो जाता है, वही नंबर, यानी टू और एट में क्या आ गया, एट। सेम फंडा थ्री और नाइन में, क्योंकि इनसे इनका कोई रिलेशन नहीं है, सेम टेबल से नहीं जा रहे हैं, एक थ्री है एक नाइन है, छोटे नंबर से अगर बड़ा नंबर पूरा पूरा जा रहा होता है तो वही क्या हो जाता है, LCM. हमारे पास आ गया two into three into two into eight into nine. आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व और नाइन एट जा सेवेंटी टू। ट्वेल्व को सेवेंटी टू से करोगे you will get eight sixty four. जो भी कैलकुलेशन का तरीका आपको इजी लगे उससे आप कर सकते हो। LCM क्या आ गया, eight sixty four. Eight sixty four आ गया। अपने पास जो फॉर्मूला है तीनों सिचुएशन में यही लगाया है, उसमें वैल्यू पुट कर देंगे। क्या है हमारे पास, eight sixty four minus seven. Eight sixty four में से सेवन लाइन माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, एट फिफ्टी सेवन, यानी क्या आ जाएगा, option number B, eight fifty seven option number B. Clear है? तो ये लास्ट वैरायटी थी हमारी HCF/LCM की। इसके साथ ही हमारा HCF/LCM chapter complete हो गया है।
दोस्तों, अगर आपको सेशन पसंद आया हो तो सेशन को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आप अपने डाउट हमारी मेल आईडी पर सेंड कर सकते हैं, हम कोशिश करेंगे आपको जल्दी से जल्दी उसका सोल्यूशन प्रोवाइड करें। आप हमारे Telegram Group को भी ज्वाइन कर सकते हैं और फेसबुक पेज को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इन सब का जो डिटेल है वो डिस्क्रिप्शन में वीडियो के गिवन है, तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye and take care.